27 सितंबर भारत बंद का प्रभाव बर्नाला में पूर्ण तरीके से देखने को मिला और सबसे बड़ा प्रभाव उस समय देखने को मिला जब बठिंडा से चल कर दिल्ली जाने वाली ट्रेन को बर्नाला की तहसील तपा में किसान संगठनों ने रोग लिया जिससे ट्रेन में बैठे यतरियों को बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा कुछ घंटों की मशक्कत के बाद धीरे धीरे ट्रेन खाली होना शुरू हो गई और ट्रेन में फसे मुसाफिरों के लिए तपा शहर के समाज से भी और किसान संगठन नेताओं ने जिम्मेदारी लेते हुए उनके खाने पीने और चाय का इंतजाम करते हुए खुद किसान नेताओं ने यतरियों को खाना बांटा और केंदर सरकार की बुरी नीतियों के बारे में रोश जताते हुए कहा कि पिछले एक साल से लगातार खेटी कानून बिलों के विरोध में किसान संगठन संगर्ष कर रहे हैं पर केंदरस सरकार सुनने को तयार नहीं वहीं आज केंदरस सरकार को पता था कि भारत बंद की कॉल दी गई है ट्रेन पहले ही बंद कर देनी चाहिए थी लेकिन केंदरस सरकार की नाराजगी के चलते आज सैंकडो यात्रियों को परिशानी का सामना करना बड़ा वहीं ट्रेन में सवार यात्रियों ने भी अपनी परिशानियां बताते हुए कहा कि कोई जरूरी काम से जा रहा है किसी के घर में कोई मौत हो गई है कोई अपने बच्चों सहित परिशानी बता रहा था यात्रियों का कहना था कि जब रेलवे विभाग को पता था कि 27 तारीक को पूर्न तौर पर चका जाम किया जा रहा है तो उन्होंने ट्रेन चलाई ही क्यों और अब आधे रास्ते में ट्रेन रोक दी है जिसे बड़ी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है वर्नाला से हल चल के लिए विनोध शर्मा की रिपोर्ट चल के लिए रहा है आज जथा कि दो तु सही देख रहा हो के 6 विज़ कहले ही साधी सेंकशने दिता बेदा बेदेबी पुझन सुरू हो गहे सी जेडियां काडियां ने जेडियां मॉध कह भी छे बज़ तो पहले ही असी छे बज़ सही तो पज़े ते नाल दी नाल जो तो सूरज दी पाद चम करें जी ता साथे किसाना दे रोड़े नारे यह जड़ी वो तुसी वेकरें पिछे लग रहे हैं ते ए सारा दिन मोधी कुम्तनू ए चैलेंजों दा कबूल कर ले हैं